ऐसा क्यूं हो रहा है? किस लिए हो रहा है? कौन इसे करा रहा है? या फिर जो हो रहा है वो सब सही है? इस ख़बर के साथ कई सवाल जुड़े हैं. आपने शायद दा कपिल शर्मा शो की एक बहुत बड़ी चीज के बारे में नोटिस ना किया हो, लेकिन आपकी आँखों से बचते बचाते ये बात मिस हो रही है. ये बात इतनी सीरियस है कि इस बारे में बताना जरूरी है. वैसे तो कपिल शर्मा शो के सारे एक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं. किसी एक अकेले एक्टर की वज़ा से ये शो नमबर वन नहीं बना है. हर किसी ने इस शो के लि क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि कुछ actors किसी personal काम की वज़े से कुछ दिन छुट्टी ले लेते हैं और set पर नहीं आते हैं ऐसा हमें चंदन के case में भी लगा लेकिन अब जो असल बात है वो हमें और आपको दोनों के लिए परिशान करने वाली है चंदन ने अपने Instagram पर अपना दर्द बया किया है एक user ने उनके photo पर comment करते हुए कहा कि मैं आपको बहुत मिस कर रही हूँ अब जल्दी लोट आए इस पर चंदन ने reply करते हुए लिखा thanks for love मैं जानबूज कर show से miss नहीं हुआ हूँ मेरा character और मेरी acting शायद उनके लिए काम नहीं कर रही है इसलिए वो मुझे episode में नहीं डाल रहे चंदन का ये जवाब सुनकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं क्या उन्हें show से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है फिलाल इस बारे में कुछ भी कहना अभी जल्दबाजी होगी फिलाल आप हमें comment में बताएं कि क्या आप चंदन को show में देखना चाहते हैं या फर नहीं टेलिवीजन और बॉलीबुट से जुड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्स्राइब कीजिए